दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं कि बहतर होंगे और आए स्टार्ट करते हैं आज 25 सेप्टेंबर है 25 सेप्टेंबर का करिंट अफिर व्यक्ति क्या है ये महत्तपुर्ण नहीं है परंतु व्यक्ति में क्या है ये बहुत महत्तपुर्ण है आए इने विचारों क साथ आज का lecture प्रारम करते हैं आप अपने जीवर में भी यह ध्यान दे कि व्यक्तिक इस पद पे है किस औरे से ज़्यादा important है व्यक्तिक कैसा है इस पर जरूर ध्यान दीजिएगा आईए start करते हैं आज का lecture और आज है world river day हमें अपने नदियों को संरक्षित करना है हमें अपने नदियों को सवारना है समवर्धित करना है उनके catchment area को encourage नहीं करना है उनके अपवाह छेत्र को हमें प्रवावित नहीं करना है the importance of river to wild diversity यह इस साल की theme है हमारे जैब बिवत्ता के लिए नदियों का महत्तुर यह इस वर्ष की theme है अगली बात करते हैं आज ही है world pharmacist day clear हो गई बात आपको ध्यान रखना है कि आज ही क्या है pharmacist day है clear अगली बात करते हैं अब हम बात करेंगे यह photo में आपको दिख रही होंगी जूलन को स्वामी जी जूलन को स्वामी जी ने 24 सप्टेंबर 2022 के दिन अपना अंतिम मैज खेला जूलन को स्वामी जी ने लॉट्स में England के अगेंस्ट अपना अंतिम मैज खेला और भारते टीम ने एक बहुत ही अपका कहा जाता है वहाँ पर इन्होंने अपने क्रिकेट का अंतिम मैज खेला है जूलन को स्वामी जी ने आपको पता है जूलन को स्वामी जी के बारे में एक संपूर्ण डिटेल्ड की जरूरत है और वो मैं आपको जल्द ही एक वीडियो के मांध्यम से देने वाला हू ये वीडियो आपको आज ही प्राप्त हो जाएगा आपको मैं यह भी बता देता हूँ कि जूलन को स्वामी जी को हम किस उप नाम से जानते थे क्रिकेट के अंदर जूलान को स्वामी जी को क्रिकेट के अंदर ध्यार रखेगा चकदे एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता था और इन्होंने अपना अंतिम मैच इंगलेंड के अंगेस्ट खेला है अगले चलिए अब बात करेंगे आज हम रोजर फेडरेड के बारे में महान टेनिस प्लेयर जिन्होंने 23 सेप्टेंबर 2022 को अपना अंतिम मैच खेला और ये दो दसक तक दुनिया में राज करने वाले टेनिस प्लेयर रहे हैं दुनिया के हर खेलाडी के फेवरेट रोजर फेडरेड ने टेनिस से सन्यास ले लिया इन्हें गौट के उपनाम से जाना जाता था और इसका फुल फॉर्म था ग्रेटेस्ट ऑफ आल टाइम आपको मैं बता दू ये ध्यान रखेगा कि टेनिस के जादूगर में से एक ग् मनी जम कर करो लेकिन ये गुंजाइस रहे कि जब कभी हम दोस्त हो जाएं तो सर्मिंदा ना हो ये बात इसलिए क्योंकि जो दो चिर प्रतुदंदी थे लगातार बीस साल लगबर और वो एक ही कोट में एक साथ खेलते हुए अपने साथी को विदाई दे रहे थे इसमें आपको सारे महान टेनिस किरकेटरों की सारे महान टेनिस प्लेयरों की क्या दिख रही है फोटो दिख रही है आईए अगली बात करते हैं और आज है हमारे आदरनिय पंडित दिन दियालूपाद धैजी का जन्म दिवस पंडित दिन दियालूपाद धैजी हमारे भारत के ए एक ऐसे महानेता जिन्होंने एकात्ममानवबाद अन्तियुटर जैसा कंसर्प्ट देकर भारत की दसा एवं दिसा बदल दी। भारत को एक नवीन आयाम देने वाले एवं भारत के गरीब का कल्यार चाहने वाले आदर्णिय पंडित दिन दियालुपाद ध्याईजी का जन्म करने करना है कि सिराजी ने लिया है विज इस्टेट गवर्मेंट है डिशाजेट टो इंप्लेमेंट चीफ मिनिस्टर बाल आसिरवाद योजना अब इसका अंसर है मद्ध प्रदेश यह योजना ध्यान रखेगा तो अगस्त दो दस अगस्त को लॉंच हुई पर मैं आज चर्चा क्यों कर रहा हूं क्योंकि इसके संबंद में अनेक निना लिये गए मद्ध प्रदेश के मुख्यमंतरी सिर्वराज सिंग चोहां जीरे केविनेट बैठक में मुख्यमंतरी बाल असिरवाद योजना को और आगे बढ़ाने करना लिया इस योजना के अंतरगत बाल ब्राजिल रूस भारत और चेन ने ब्रिक्स के अधिक्स्ता तथा पंद्रावे ब्रिक्स चिकर समेलन के आयोजियन है तो दक्षिट अफरिका को अपना पूर्ण समर्थन दिया है इस तरह दक्षिट अफरिका में अवगला ब्रिक्स समेट होगी 2023 की आईए बात करते हैं और अगली बात है खाल ही में G4, G4 में कौन-कौन से देश है भारत, जापान, ब्राजील और जर्मनी के बिदेश मंत्रियों की बैठक हुई इंडिया, जापान, ब्रैजिल, जर्मनी हिल्ड रिसेंटली तो ध्यान रखेगा नियू और के अदर हुई G4 में कौन-कौन है, क्वार्ट अलग है, आईट यू टू अलग है, ध्यान रखेगा अब ये है, बिदेश मंत्री, डॉक्टर S.J. संकरने कल नियू और में सयुक्त राष्ट महासवा की बैठक से लगभग जीवपोर के बिदेश मंत्रियों की बैठक की मेजवानी की, ब्राजील के बिदेश मंत्री, कार्लोस फ्रॉंक चापान के बिदेश मंत्री, ये सो the first e-commerce company to set up solar farms in India recently, और ये ध्यान रखना है, अमेजन है इसका अंसर, अमेजन ध्यान रखेगा, वो क्या करेगी solar farms से स्थापित करेगी भारत के अंदर और ये ऐसी पहली e-commerce company बन गई है, अमेजन ने राजस्थान में तीन नए 100 farms के साथ, भारत में अपनी पहली 100 परियोज है, अगर हम बात करें, तो green development के अंदर ये सबसे मातपुण कदम में से एक है, renewable energy sector के अंदर एक बहुत बड़ा कदम है, अगली बात करते हैं हम, Asia Farm Oil Alliance, APOA का पहला अध्यक्ष कुना गया है, who has been neglected the first president of Asia Farm Oil Alliance, और ये बहुत important है, अतुल चतुरवेदी जी को चुना गया है, Asian Asia, भारत, पाकिस्तान, बांगलादेश, स्रिलंका और नेपाल के पांस ताड़ के तेल आयात करने वाले देशों ने अपने सौधेवाजी की सक्ति को मजबूत करने के लिए, क्या करने के लिए ध्यान रखेगा, अपने क्या करने के लिए, भिया सौधेवाजी जिसको की कैपिसिटी को इनहेंस करने के लिए, देल करने की कैपिसिटी को इनहेंस करने के लिए, इन्होंने क्या किया है, ध्यान रखेगा, दियल लायत के टिकाव बनाने के लिए, अगरा, आगरा में, Asian Palm Oil Association की स्थापना की घोश्रा की है, Solvent Extract Association of India के अध्यक्ष, अतुल चतुर क्लियर, अगली बात करते हैं अगले प्रस्न के शाद, अगला प्रस्न है हाल ही में हिलेरी मेंटल का निधन हुआ, वो कौन थी, बहुत अच्छा कोश्यन है, वो एक लेखी का थी, बुकर अवर्ट से सम्मानित हैं, ध्यान रखेगा, आपको मैं बता दो, बुरक बुकर प पुरस्कार जीतने वाली लेखी का कौन सी है, यह भी आपको पता होना चाहिए, तो हिलेरी मेंटल, और ध्यान रखेगा, इनका बहुत थेमस उपर नियास है, बुल्ट हॉल, अगली बात करते हैं, रक्षा मंत्राला ने सतह से सतह पर मार करने में सक्षम दोहरी भूमिका वाली ब्रम्होस मिसाइल के लिए किसके साथ अनुवंधर पर हस्ताक्चर किये हैं, with whom has the Defense Ministry signed a contract for the dual role ब्रम्होस मिसाइल capable for surface to surface, अब यह ध्यान रखेगा, मेमर्स ब्रम्होस Aero Esposies Private Limited के साथ हमने क्या किया है, साइन किया है, रक्षा मंत्राले ने 1700 कुरूर रुपे की लाग Aero Esposies Private Limited से की जाएगी, clear हो गई बात, आएए, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रस्ने हाल ही में AIMS दिल्ली का नया निदेशक किशे निउप्त किया गया है, who has been appointed as the new director of AIMS दिलही, ध्यान रखेगा, Dr. M. Srinivas, ध्यान रखेगा, अस्पताल हैदराबाद, कौनसा अस्पताल, ISI Hospital हैदराबाद के डीन, Dr. M. Srinivas को दिल्ली AIMS का नया निदेशक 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 किया गया है, मंत्री मंदल की निदेशक समित ने 5 साल के लिए उन्हें AIMS का निदेशक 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 किया है, इस इंट्रे विल हैब दा, होस्टेट दा, फर्स्ट प्रिक्स वर्ल्ड चेंपियंसिप रेस मोटो ग्रांट इन दा इयर ओस 2023, तो ध्यान रखेगा, उसका आंसर है भारत, बहुत इंपर्डेंट बात है, भारत अगले साल, ग्रिटर नोलिटा के बुद्धा इंटरनेशनल सर है, और बुद्धा सर्केट आपको पता है कि हमारा पहला है, क्या है, ध्यान रखेगा, इस तरीके की चेंपियंशिप आईजित करने वाला सरकेट, अगले बात करते हैं, हाली में, ICMR के नए महानिदेशक की रूप में किशन युक्त किया गया है, who has been appointed as the new director general of ICMR recently, तो in council of medical research, आपको पता ही है, clear, आप मुझे comment box में जरा बताइए, कि ICMR कब established हुआ है, यह बहुत important question हो जाएगा आपके लिए, तो ICMR established in which year, तो आप हमें comment box के अंदर बताएंगे, और अपन अगली बात करते हैं, हाल ही में, पहला floating photo प्रदरसनी का उद्गाटन कहां किया गया है तो ध्यान रखेगा मड़ीपूर के अंदर यह किया गया है, केंदरी विदेश और सिक्षामंतरी डॉक्टर आरके रंजन सिंग ने मड़ीपूर के बिश्लो पुर जिले में लोग तक जिल में पहली floating प्रदरसनी का उद्गाटन किया, और आपको पता है कि floating national park केबिल नाम जाओ कहा है, तो आपको यह भी पता होगा क्यों लोग तक लेक के अंदर ही है, क्लियर हो गई बात, अब आप मुझे यह बताएंगे कि केबिल नाम जाओ को हब ने national park कब डिकलियर किया, comment box के अंदर आपको यह बताना है, अगले प्रस्न के साथ आगे बढ़ते हैं, कौन स is developing his first zero emission aircraft called zero E to be ready by 2035, मतलब जिसमें carbon emission zero होगा, और यह पहला अपने अपने तरह का क्या होगा, ग्रीन हवाई जहाज होगा, और ऐसा किस ने किया है, तो airbus company है, जो क्या बनाती है, हवाई जहाज बनाती है, उसने या नरधारित किया है, क्या किया है, अब वो zero emission aircraft बनाएगा और उसका नाम होगा, जीरो E, और यह अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्दी होगी, अगर हम बात करें, ग्रीन एनरजी के तरफ तो, एक यूरोपी अंतरिक्ष प्रद्योगी की company, एक वाई या निर्माता सहाए company है, airbus, क्लियर हो गई बात, AIDS की एक बहुत important, important company ह airbus, जो कि क्या करेगी, zero carbon emission वाला aircraft बनाने की, तयारी कर रही है, by 2035, और यह अपने आप में एक बहुत बिसाल उपलब्दी होगी, आईए अगले प्रशने के साथ चलते हैं, और अगला प्रशने है, हाल ही में भारत और कौन सा देश, सब्त कोसी उच्च बाद परियोजना को आगे बढ़ाने के लिए सहमत हुआ है, recently India and the which country has agreed to take forward the सब्त कोसी high dam project, अब important है कि कोसी रिवर कहां से आती है, अगर आपके प्तवास इतना knowledge है, तो आप इसका अंसर दे सकते हैं, इसका अंसर है नेपाल, और आपको पता है कोसी नदी को बिहार का सोक कहा जाता है, और इ मत हुए है, जलसन साधन पर संयुक्त समित की नोवी बैटक में फैसला लिया गया है, सब्त कोसी उच्चबांध नेपाल की सब्त कोसी नदी पर बनने वाली एक बहुत देशिये परियोजना है, तो ध्यान रखेगा सब्त कोसी कोसी की ही ट्रिबिटरी है, और आपको यह भ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सेर जतना हो सकें, उतना करें, थैंक यू, थैंक यू, बेरी मुच्च